घुटने की गद्दी में अगर बकेट हैंडल टेयर हो तो उसको ऑल इनसाइड एंकर्स के माध्यम से किस तरह से रिपेयर करते हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। लॉक हुई हुई गद्दी को सबसे पहले उसके स्थान पे बैठा देना होता है। उसके उपरांत एक ट्रैक्शन सूचर डाल के गद्दी को अपनी जगह पर रिड्यूस मतलब अपनी जगह पे लेके आना होता है। तदुपरांत हम फास्ट फिक्स फ्लेक्स डिवाइस के माध्यम से एक एक करके धीरे धीरे बकेट हैंडल टेयर को रिड्यूस कर सकते हैं। यहाँ हम देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम टाके लगाते जाते हैं वैसे वैसे गद्दी अपनी जगह पे रिड्यूस होती जाती है, अपनी जगह पे आती जाती है। यहाँ पे हम फास्ट फिक्स फ्लेक्स नामक एक बहुत ही एडवांस डिवाइस का प्रयोग कर रहे हैं, जिसके माध्यम से फटी हुई गद्दी अपनी जगह पे रिपेयर कर सकते हैं। यह जो डिवाइस होता है, यह दो तरह का होता है। ऊपर की सतह पर कर्व्ड डिवाइस काम में आते हैं और नीचे की सतह पर रिवर्स कर्व्ड डिवाइस का प्रयोग करना पड़ता है। एक मरीज़ में इस तरह से पाँच से छः डिवाइस डाल के घुटने की गद्दी को बहुत ही सफलतापूर्वक रिपेयर किया जा सकता है। कई बार हमको पोर्टल चेंज करने की भी आवश्यकता होती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एंड में बहुत ही अच्छा रिजल्ट हम ऑब्टेन कर पाए।